नारात मता की वंदे वंदे जम्मू कश्मीर मंदरों के शहर जम्मू की धर्टी पर देश के यशस्वी मान्य प्रधान मंतरी शिरीमान नरेंदर भाई मोदी जी का हम सब स्वागत करते हैं जोरगार तालियों से स्वागत आदने पढ़ान मंतरी जी का भारत मता की भारत मता की सबी भाई और बहनों से निवेदन करती हूं कि अपने अपने स्थान पर बैठ जाए सबी भाई और वहनों से अब मैं मंच पर उपस्तित आदनी अध्यक्ष भाईर विंदर राना जी उनके साथ ही पाटी कारी कारी अध्यक्ष शिरिसा शर्मा जी और केंदरी मंतरी डाक्टर जीतिंदर सिंग जी सांसर जुगल किशोर शर्मा जी और सांसर जनाब गुलाम अली कटाना जी पूरू उप मुख्य मंतरी कविंदर गुपता जी पूरू उप मुख्य मंतरी डाक्टर निर्मल सिंग जी इन सभी भाईयों से निवेदन करती हूं कि आदनी पढ़ान मंतरी जी को माता रानी की चुनरी वह माता रानी जी की मूर्ती देकर आदनी प्रधान मंत्री जी का स्वागत करे मंच पर उपस्तित विभीन विधान सभाव में चुनाव लड़ रहे भाजपा प्रत्याशी आप सभी भाईयों को भी मेरी इस तरफ से धेरों शुब कामनाई आप मैं मंच पर अमंत्रित करती हूँ आदनी प्रधेश अध्यक्ष रविंदर राना जी को कि वो भी डाइस पर आकर हम सब का मात दर्शन करें हमारे देश के ये शस्वी प्रधान मंत्री परामश्रत थे स्रीमान मोधी साहब का मा वैशनों रानी जी के और मा बावे वाली की इस पवित्र धर्दी पर हम हिदे से स्वागत करते हैं अभिनंदन करते हैं मानिये प्रधान मंत्री साहब के इस पवित्र भूमी पर आगमन पर मैं आप सबसे निवेदन करता हूँ हाथ खड़े करके जैगोश करेंगे प्रधान मंत्री जी के स्वागत में बोलिए भारत मता की भारत मता की भारत मता की बारतिये जनता पाठी भारतिये जनता पाठी मान ये प्रदान मंत्री मोदी साहब बहुत बहुत धन्यवाद मंचसी विश्व के सबसे लोग के प्रिये नेता हमारे देश के यश्यस्वी प्रदान मंत्री परम श्रते मोदी साहब का हम मंदिरूं के इस शहर में दोगरूं की इस भूमी में हारदिक स्वागत करते हैं अभिनंदन करते हैं साथियों ये हमारा सोभाग्य है कि मानिये प्रधान मंत्री जी का सने आशिरीवाद चम्मू कश्मीर की जनता को हमेशा प्राप्त होता है मानिये प्रधान मंत्री जी के अथक प्रियासूं से पिछले दस वर्षों में जम्मू कश्मीर में अमन, शान्ति, खुशहाली और भाईचारा मद्बूत हुआ है सब का साथ, सब का विकास, सब का विश्वास इस मिशन को जो मानिय प्रधान मंद्री मोधी साहब की सरकार का मिशन है इसको जम्मू कश्मीर पर जमीनी सथा पर यहां इस धरातल पर लागू हम अपनी आँखों से होते हुए देख सकते है यह सारे प्रियास मानिय प्रधान मंद्री मोधी साहब के है मानिये प्रधान मंद्री जी आपके द्वारा जम्मू कश्मीर के हर वर्ग के साथ जो इनसाफ किया गया जम्मू के डोगरे हों बार्डर के उपर रहने वाले लोग हैं पी ओ जेके के विस्थापित वेस्ट पाकिस्तानी रफूजी गुर्खा समाज वालमी की समाज हमारे दलिट समाज के भाई वहन, हमारे जाट समुदाए के भाई वहन, गूजर, बकरवाल, पहाड़ी कभीला, कश्मीर के लोग, समाज के हर वर्ग का भला पिछले दस सालों में हमारे देश के मानिये प्रधान मंत्री मोधी साहब ने अपने हाथों से सब का भला किया आज जम्मु कश्मीर में हजारों की तादाद में यहां जो पंचाइतों के अंदर काम करने वाले पंच सरपंच हैं, जो जिनको अधिकार दिये गए, बीडी सी, डीडी सी, ये पंचाइती राज, ये मानिये प्रधान मंत्री मोधी साहब के अथक प्रयासूं का नतीज़ा आज पूरे जम्मु कश्मीर के अंदर समाज का हर वर्ग, अगर इनसाफ के साथ, खुले आसमान में, शांती पूरवग महोल में, आज अगर सांस ले रहा है, इसका सारा अश्रे हमारे देश के ये शहस्वी प्रधान मंत्री मोधी साहब को जाता है, हम जानते हैं कि घाटी को, शाम तीन बजे के बाद गाड़ियां चलना बंद हो जाती थी, आज दिन रात, सडकों में चहल पहल, बजारों में रोनक, जम्मु हो, कश्मीर हो, बाडर हो, पहाड है, मैदान है, माताएं, बेहने, नोजवान, बुजर्ग हैं, हर वेक्ती आज सुख की और गर की अनुबूती कर रहा है, जम्मु कश्मीर में, तो इसका सारा का सारा श्रे, हमारे देश के यशव्च्वी प्रधान मंतरी आजवड़्यक्त को जाता, मैं मानिय प्रधान मंतरी मोधी साहब का हरिदे से जम्मु कश्मीर की जनता की ओर से धन्यवाद करता हूँ, आपार करता हूँ, साथ यो, मैं अधिक समय नह लेता हुआ, स्वायाम, मान्य प्रधान-मंत्री मोदी सहब से निवेदन करता हूँ, कि आज के इस जन सलाव, इस जन समंदर को आकर मान्य प्रधान-मंत्री सम्भोदित करें, जोर्तर तालियू के साथ, जोर तर तलियूं के सथ मान्ये प्रणाल मंत्री मोगी सोगा भी वादन करें बारत माता के भारत माता की जम्मुदे सारे बासियेगी मेरी तरफा हाथ जोडिये नमस्कार अवाज आ रही है डुग्यर के आप सभी शुर्वीर और देश भक्त परिवार जनों के बीच आकर मन प्रसन्न हो जाता है एक नई प्रेरणा से भर जाता है इस धरती ने महराजा हरिशी बहर्चन महाजान और पंडित प्रेमनाद डोगरा जैसे महान महान लोग देश को दिये हैं इस धरती ने देश की रक्षा के लिए खुद को नचावर कर देने वाली अनेक संताने दी हैं महान विरासत की इस धरती को नमन करता हूँ आज सहीद वीर सरदार बगसी की जन्मजेंती भी है देश के करोडों युवाओं की प्रेणा बगसीज को भी मैं सद्धा पुर्वक नमन करता हूँ भाई और बहनों जम्मू की ये सभा इस विदान सभा चुनाव की मेरी आखरी सभा है मुझे बीते हपतों में जम्मू कश्मीर के अलग-अलग हिस्सों में जाने का आउसर मिला है जहां भी गया वहां भाजपा को लेकर अभूत पुर्व उत्सात दिख रहा है जम्मू कश्मीर के लोग, कॉंग्रेस, एनसी और पीडीपी के तीन खांदानों से त्रस्त है लोग फिर वही निजाम नहीं चाहते जिसमें बस्ता चार हो, नोक्रियों में बेदभाव हो जम्मू कश्मीर के लोग, आतंक, अलगाव, खुन खराबाव, अब नहीं चाहते है यहां के लोग, अमन, शान्ती चाहते है यहां के लोग, अपने बच्चों का, बहतर बविश्य चाहते है और इसलिए, जम्मू कश्मीर के लोग, भाजपा सरकार चाहते है साथियों, पिछले दो चर्णों में, भारी मतदान ने, जम्मू कश्मीर की जनता का मूर्ग बता दिया है दोनों चर्णों में, भाजपा के पक्ष में, जबर्दस वोटिंग हुई है अब यहाँ, भाजपा की पूर्ण बहुमत की पहली सरकार सुनते हैं न, पूर्ण बहुमत की भाजपा की पहली सरकार बनना तै है और साथियों, मैं विशेत्रुप से जम्मू क्शेत्र के लोगों से आद कहना चाहूंगा कि जम्मू क्शेत्र के लोगों के लिए इतिहास में पहले कभी ऐसा मोकान नहीं आया है जो इस चुनाव में आया है आज पहली बार जम्मू क्शेत्र की लोगों की इच्छा वाली सरकार बनने जा रही है और यह तो मंदिरों की नगरी है इस मोके को छोड़ना नहीं है चूकना नहीं है भाजपा की जो सरकार यहां बनेगी वो आपकी हर पीडा को दूर करेगी जम्मू के साथ दसकों से जो भी बेदबा हुआ है उसको भाजपा सरकार ही दूर करेगी भावी और बेनों आठ अक्तुबर को मा के नवरात्र के दिन नतीजे आएंगे और हम सब को माता वैश्णों देवी की साया में पले बड़े है और बारा अक्तुबर को विजियादस्मी है इस बार की विजियादस्मी हम सभी के लिए शुपशुरुवात वाली होगी जम्मू हो सामभा हो कठवा हो चारो तरफ एक ही नारा गुंजरहा है जम्मू की यही पुकार आ रही है बाजपा सरकार जम्मू की यही पुकार जम्मू की यही पुकार जम्मू की यही पुकार साथ्यों इस चुनाव में जम्मू कश्मीर एक नया अध्याय लिखने जा रहा है बीते दसकों में यहां सिर्फ कॉंग्रेस नेस्टर कॉंफरेंस और पीडीपी के नेता और उनके परिवार बद वो ही फले फुले आपके हिस्से तो सिर्फ और सिर्फ तबाही आई यह जो हमारी पीडियां बरबाद हुई है इसकी सबसे बड़ी जिम्मेदार कॉंग्रेस पार्टी है आजादी के बाद से ही कॉंग्रेस की गलत नीतियों ने आपको सिर्फ और सिर्फ तबाही दी है जम्मू का बहुत बड़ा हिस्सा बॉर्डर से सटा है आप वो दोर याद किजिए जब सीमा पार्चे आए दिन गोले बरस्ते थे आए दिन मिडिया में ब्रेकिंग न्यूज चलती थी एक बार फिर सीज भायर का उलंगन उदर से गोलिया चलती थी और कॉंग्रेस वाले सफेज जंडा दिखाते थे लेकिन जब भाजपा की सरकार ने गोली का जवाब गोले से दिया तो उदर वालों के होश्टिकाने आ गए साथिवा आपको याद होगा आज 28 सितंबर है साल 2016 में आज की रात 28 सितंबर की रात सर्जीकल स्ट्राइक होई थी भारत ने दुनिया को बता दिया था ये नया भारत है ये गर में गुश कर मारता और एक आज का दिन है आतं के आकाओं को पता है अगर कुछ भी हिमाकत की तो मोधी पाताल में भी उन्हें खोज निकालेगा लेकिन साथियों आपको कॉंग्रेस का रवया कभी भी भूलना नहीं है कॉंग्रेस वो पार्टी है जिसने हमारी फोच से सर्जिकल स्ट्राइक के सबूत मांगे थे कॉंग्रेस वो पार्टी है जो आज भी सर्जिकल स्ट्राइक को लेकर पाकिस्तान की भाषा बोलती है आप मुझे बताईए क्या कभी भी आप ऐसी कॉंग्रेस को माप कर सकते हैं क्या साथ क्यों देश के लिए मर मिटने वालों का कॉंग्रेस कभी सम्मान नहीं कर सकते यही कॉंग्रेस हैं जिसने चार दसक तक हमारे फोजी परिवारों को वन रैंक वन पैंशन के लिए तरसाया कॉंग्रेस ने हमारे फोजीों से जूट बोला यह कहते थे कि बन रैंक बन पैंशन ओ आर ओपी से खजाने पर बोज पड़ेगा लेकिन मोदी ने फोजी परिवारों के हीतों के आगे कभी भी खजाने को नहीं देखा है और इसलिए दोजार चवदा में सरकार बनने के बाद हमने ओ आर ओपी लागू किया अभी तक फोजी परिवारों को एक लाग बिस हजार करोड पे से अधीक मिल चुका है हाल में हमने को आरोपी को रिवाइट भी किया है जिससे फोजी परिवारों को और ज्यादा पैसा मिलना तै हुआ है साथियों आज की जो कॉंग्रेस है वो पूरी तरह अर्बन नक्सलियों के कब्जे में है जब विदेशों से गुश्पेट यह यहां आते हैं तो नजाने क्या कारण है कॉंग्रेस को अच्छा लगता है उनमें उनको अपना वोट बेंक दिखता है लेकिन अपने ही लोगों की पीड़ा पर यह उनका भद्दे तरीके से मजाक उड़ाते हैं साथियों कॉंग्रेस नेश्टनल कांफरंस और पीडीपी यह संभीधान के संभीधान के सबसे बड़े दुश्मन है इन्होंने बाबा साब आमेड करने जो संभीधान दिया उस संभीधान की स्पिरीट का गला गोटा है आप देखिए यहीं जम्मों में कई कई पीडियों से रह रहे अनेक परिवारों को गोट देने तक का हक नहीं था उन्हें इस हग से किस ने वंचित किया कॉंग्रेस, एन्सी और पीडिपी ने पिकिया है अब भाजपाने बाबा साब आम्बेड करके संभीधान के स्पिरीट का सम्मान करते हुए ये अथिकार अपने इन भाई बेहनों को दिया है पस्टिम पाकिस्तान और पीओ के से आए हमारे बेहन भाई हमारे गोर्खा साथी, हमारे वालमी की परिवार देश के लिए इनका बहुत बड़ा योगदान है लेकिन अनेक पिडियों से इनको दूसरे दरजे का नागरिक बना कर मजबूरन जीने के लिए छोड़ दिया गया कॉंग्रेस और उसके साथियों के इस पाप को क्या कभी भी भुलाये जा सकता है साथियों भारत के सम्मिधान ने लोकल बोडिस की व्यवस्ता बनाई है लेकिन सम्मिधान के इन दुश्मनों ने जम्मू कश्मीर में पंचायत बीडीसी और डीडीसी के चुनावों को भी रोक रखा था सम्मिधान के तहट शेडूल ट्राइब के लिए सीटे आरच्छित होती है लेकिन कॉंग्रेस नेश्टनल कांफरेंस पीडीपी ने जम्मू कश्मीर के कमजोर तबकों को ये हक नहीं दिया भाजपा सरकार नहीं सम्मिधान में दर्च ये हक दिये है आज देखिये जम्मू रिजन की छे सिटे एस्टी के लिए रिजर्व है इसे गुजर बकरवाल पहड़ी समुझाए ऐसे हमारे अनेक समाजों को पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन मिलेगा जिन साथियों को ये हक मिले हैं व्यबखुल कर भाजपा की सरकार बनाने के लिए पूरी ताकत से वोट दे रहे हैं भाजपा पर भरोसा का एफिक्स डिपोजीट हमारी बहुत बड़ी पूजी है इस पूजी की रक्षा में हम कोई कोड कसर बाकी नहीं छोडेंगे साथियों, कॉंग्रेश, नेशनल कानफरंस, पीडीपी के कारण जिनको भी गाव लगे हैं, उनका मत मजहब कोई भी हो भाजपा हर गाव पर मरहम लगाने में जूटी है भाजपा ने कश्मिरी पंडितों के पुनर्वास के लिए टीकालाल टपलू स्कीम की गोशना की है विस्थापितों के पुनर्वास के साथ साथ उन्हें जो आर्थिक सहायता मिलती है, उसको बढ़ाने का भी वाइदा भाजपाने किया है साथियों, आज जम्मु कश्मिरी में आ रहे बढ़लाव से कॉंग्रेस, एन्सी और पीड़ीपी वाले बढ़के हुए है, इन्हें आपका विकास पसंद नहीं है, ये लोग कह रहे हैं कि उनकी सरकार बनी, तो फिर वो पुराना सिस्टिम लाएंगे, ये फिर वो बेदभाव वाला निजाम लाएंगे, और जिसका सबसे बड़ा शिकार, हमारा ये पूरा जम्मु रिजिन रहा है, कॉंग्रेस, नेशनल कांफरंट, पीडीपी ने जम्मु के साथ हमेशा अन्याय किया है, ये तुष्टि करन के लिए कुछ भी कर सकते हैं, आप इनके भासोनों को सुनिये, कैसे डोगरा विरासत पर ये हमला करते हैं, महराजा हरी सी को बदनाम करने के लिए, ये कैसे कैसे लांचन लगाते हैं, देज का सबसे ब्रस्ट परिवार, कॉंग्रेस का परिवार, डोगरा राज को ब्रस्ट बता रहा हैं, मैं जराब से पूछना चाहता हूँ, जम्मु खेत्रे के लोग मुझे बताईए, क्या ये आरोब आपको सुकार यह हैं, सुकार यह हैं, साथियों, भाजपां, जम्मु के साथ हुए, आइतिहां सिक बेदभाव को दूर करने के लिए, प्रतिबद्ध है, बीते दज सालों में, जम्मु को IIT, IIM और AIM जैसे, बड़े संस्थान मिले, कठुआ और सांबाज लेके, कंडी खेत्र में भी, नई सडके बनवाई जा रही हैं, चत्तर गला टरनल बनने से, कठवा और डुडा की कनेक्टिविटी और बैतर होगी, कॉंग्रेस बॉर्डर के गाउं को हो, आखरी गाउं मानती थी, भाजपा ने इनको पहला गाउं बनाया है, अब वाइब्रेंट बिलेट प्रोग्रेम के तहट, सीमा से सटे गाउं का विकास किया जा रहा है, यहां जम्मू रिंग रोड पर भी तेजी से काम चल रहा है, इस्चे यहां जाम की समस्चा तो कम होगी ही, आसपास की तहसीलों के दर्जनों गाउं को फाइदा होगा, साथियों, आज जम्मू की सडकों पर, इलेक्ट्रिक बसे चलने लगी है, जम्मू रेलिवे स्टेशन को आधुनिक बनाया जा रहा है, जम्मू एरपोर्ड का विस्तार किया जा रहा है, भाजपास सरकार ने, बहग के लिए से महा माया मंदिर तक, रोपे को भी शुरू किया है, जम्मू रीजन में परियतन को बढ़ावा देने के लिए, अनेक स्थानों को विख्सित किया जा रहा है, गराना वेट लेंड्स, सुरिंसर जील, और बियेस एप चुंगी पोस्ट में हो रहा काम, आपके सामने है, यहाँ जब तभी रिवर फ्रंड बनकर तयार हो जाएगा, जब तभी के किनारे आरती होगी, तो सब के लिए कितना मनोरम दश्च होगा, साथियों, इलाज हो, मेडिकल की, पैरा मेडिकल और नर्थिंग की पड़ाई हो, इसको लेकर तो जम्मू में, अभुद्पुर्व काम हुए है, विजेपुर में एंफ बन चुका है, यहां स्टेट कैंसर इंस्टिटूट भी शुरू हो चुका है, हड्डियों से जुड़ी बिमारी के इलाज के लिए, इतना बड़ा और आधुनिक अस्पतान यहां बड़ा है, कठुआ में मेडिकल कॉलेज बनने से, एक बहुत बड़े इलाके को सुविदा हुई है, यहां बहुत सारे नर्सिंग कॉलेज भी बनाए गए हैं, आने वाले समय में जम्मू के विकास के काम और तेज होने वाले हैं, साथ यो, मैं यहां के व्यापारी कारोबारी समाज को हमारे नवजवानों से भी कहूँगा, कि आने वाला समय आपके लिए भी आउसरों से भरा हुआ समय है, हमारा प्रयास है कि जम्मू में ज्यादा से ज्यादा निवेश आए, यहां नए कार खाने लगे, ताकि नवजवानों को यहीं अपने अपने जीलों में ही रोजगार मिले, इसके लिए भी जम्मू कश्मीर भाजबा ने अनेक बड़ी महत्वपूर्ण गोश्राएं की है, हमने सरकारी भरतियों में भी पारदर्शी व्यवस्ता बनाई है, पहले सिर्फ उनी को नोकरी मिलती थी, जो कॉंग्रेस, नेशनल कांफरेंस या पीड़ीपी के खास होते थे, अब इस पुराने सिस्टिम को फिर से लौटने नहीं देना है, पुराने सिस्टिम की बंदिशों को तोड़ कर, अब जम्मु के स्मीर में हर नवज़वान को उसका हक और सम्मान मिलेगा, साथियों, भाज़पा का प्रयास है कि माताओ, बेहनों, बेटियों का आर्थिक ससक्ति करण हूँ, हमारा प्रयास यह है कि परिवार की कमाई में माताओ, बेहनों, बेटियों का योगदान बड़े, इसलिए हम बहनों के सेल्फ हेल्फ गुप्स को मदद दे रहे हैं, हम जम्मु कस्बिर की बहनों को लगपती दीजी बना रहे हैं, बेहनों को खेती के लिए ड्रोन पाइलट बनाने की भी बड़ी योजना शुरू की है, इसे जम्मु की अनेक बेहनों को ट्रेनिंग भी मिलेगी और सरकार से ड्रोन भी मिलेगी, जम्मु कस्बिर भाजपाने माताओं बेहनों के खाते में भी हर महिने हजारों रुपिये जमा करने की गोशना की है, साथियों, इलाज का खर्च, जीरो, बिजली का बिल, जीरो, और अतिरिक बिजली से कमाई, ये भाजपान का संकल्प है, और इसलिए यहाँ हर परिवार को गोल्डन कार्ड की सुविदा मिली है, मैंने सोचल मिडिया पर यहाँ के बुजुर्ग की बाते सुनी है, वो बता रहे थे कि गोल्डन कार्ड से उनका तीन बार ऑप्रेशन हो चुका है, और उनके बेटे का भी मुप्त इलाज हुआ है, गोल्डन कार्ड से उनका जीवन भी बच रहा है, जो महंगा इलाज करा ही नहीं पाते थे, मुझे खुसी है कि अब जम्मू कश्मीर भाजपा ने, मुप्त इलाज की रकम को बढ़ा कर साथ लाख रुपिय करने का वाइदा किया है, साथियों, आपका सेहत पर होने वाला खट तो बची रहा है, हम आपका बिजली का बिल भी जीदो करना चाहते हैं, मुप्त बिजली नहीं, बिजली से कमाई भी हो, ये व्यवस्ता हम कर रहे हैं, ये सब कुछ, पी-एम, सूर्यगर, मुप्त बिजली योजना से होगा, पहले आपको छट पर सोलर पैनल लगाने के लिए 80 हजार रुपिये तक की मदद सरकार देगी, जिससे बिजली बनेगी, बिजली का बिल जिरो हो जाएगा, इतना ही नहीं, जो अतिरिक बिजली बेचेंगे, हर परिवार को अवसतन पचीश से तीस हजार रुपिया बचने वाले हैं, साथियों, मैं जानता हूँ, साट, पैंसट सालों में, इस पूरे छेत्र की ऐसी बरबादी की गई है, ऐसी तबाही की गई है, विकात तो छोड़ दीजिए, जीवन के हर छेत्र में, गड़े ही गड़े हैं, खाई बन गई है, लेकिन आपको यह बता दो, जीवन के हर छेत्र के इन गड़ों को भरने के लिए, मोदी पूरी इमानदारी से काम कर रहा है, आपकी हर इच्छा, हर जरुरत को पूरा कर ले के लिए, मैं कोई कोड कसर नहीं छोड़ूंगा, जम्मू कश्मीर को केंद्र सासीत प्रदेश बनाने का फैसला अस्थाई है, जम्मू कश्मीर को भाजपाही है, जो पूर्ण राज्य बनाएगी, आप हमारे इन सभी साथ्यों को भारी मतों से जिता कर बेजिए, सभी उम्मीद्वार आगे आजाएं, ये सभी आपके प्रतिनीची बनें, ये सभी आपके सप्नों को साकार करें, इसके लिए आपके आशिरवाद चाहिए, आप इतनी बड़ी संख्या में हाँ आए, हमें आशिरवाद दिया, इसके लिए आप सब का बहुत पौदाभार, मेरे साथ बोलिये भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, बहुत बहुत धन्यवाद, आप का बारत माता की, झाल झाल